अगर आपको पनीर खाना बहुत पसंद है तो आप इस पनीर रोल को ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाना बहुत आसान है। ऊपर से ये ऑयल फ्री है। इसमें सुपर सॉफ्ट पराठे और अंदर से जूसी पनीर, दोनों का कॉम्बिनेशन इस पनीर रोल को बहुत अमेजिंग बनाता है। Hello friends, welcome to my channel Nikki's cooking corner. Paneer roll बनाने के लिए सबसे पहले आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। इसके लिए एक कप मैदा ले लेते हैं और इसके साथ लेते हैं एक कप गेहूं का आटा। अगर आप इसे सिर्फ मैदा से बनाना चाहते हैं तो भी आप इसे बना सकते हैं, पर गेहूं का आटे से ये थोड़ा सा हेल्दी बनकर तैयार होगा। अब हम इसमें डाल देते हैं डेढ़ चम्मच मलाई। यहाँ पर हम घी या तेल का यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि मलाई से भी ये काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। और इसमें डाल देते हैं दो पिंच बेकिंग सोडा या खाने वाला सोडा। और ये है अजवाइन, एक छोटी चम्मच अजवाइन इसमें क्रश करके डाल रहे हैं जो डाइजेशन के लिए काफ़ी हेल्दी होता है। अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक। नमक डालने के बाद इसे हाथों से अच्छे से मसल लेंगे। अब इन सबको मसलने के बाद हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इसका बहुत ही अच्छा सॉफ्ट डो लग चुका है और आप देख सकते हैं बिल्कुल इतना ही मुलायम आटा चाहिए। तो अब इसे कवर लगा देते हैं और इसे साइड में रखते हैं। तो चलिए अब इसकी पनीर की स्टफिंग बना लेते हैं। इसके लिए गैस ऑन करके एक कढ़ाई रख दिए हैं। कढ़ाई गर्म हो चुका है तो उसमें डाल देते हैं दो बड़े चम्मच सरसों तेल। तेल गर्म हो गया है तब हम इसमें डालेंगे सात से आठ बारीक कटी हुई लहसुन। लहसुन भी हल्का सा ब्राउन होने लगा है तब इसमें डाल देते हैं दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। यहीं पर डाल देते हैं एक छोटी चम्मच जीरा। ये सारे प्रोसेस हम लो फ्लेम पर करेंगे, नहीं तो ये सारे फ़ौरन ज़्यादा ब्राउन हो जाएंगे तो वो पनीर में अच्छे नहीं लगेंगे। तो अब हम यहीं पर डाल देते हैं बारीक कटे हुए दो बड़े साइज के प्याज। अब इस प्याज को हमें तब तक भूनना है जब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। इसे रुक रुक कर बीच में चलाते हुए हमें पाँच मिनट हो चुके हैं और ये प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तब हम यहीं पर डाल देते हैं इसमें दो बड़े साइज के टमाटर बारीक कटे हुए। अब इस टमाटर को भी प्याज के साथ दो मिनट तक भून लेते हैं। तो ये देखिए, टमाटर को भूनते हुए दो मिनट हो चुके हैं और ये सॉफ्ट भी हो चुका है। तब हम यहीं पर डाल देंगे इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी और स्वाद के अनुसार नमक या फिर एक चम्मच आप नमक डाल सकते हैं। अब नमक डालने के बाद भी इसे दो मिनट तक भून लेते हैं जिससे कि टमाटर और भी सॉफ्ट हो जाए और इसका कच्चापन भी निकल जाए। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से भून चुका है। तब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे इस पनीर रोल का टेस्ट काफ़ी बढ़िया हो जाएगा और ये देखने में भी अच्छा लगता है। तो इसे डालने के बाद भी हम इसे कुछ सेकेंड तक भून लेते हैं। तो ये देखिए, इसे कुछ सेकेंड तक भूनने के बाद इसमें से ऑयल रिलीज होने लगा है। तब हम यहीं पर डाल देते हैं एक बड़ी कटोरी टोमेटो केचप।
और इसे भी अच्छे से मिला लेते हैं। यहाँ पर फ्लेम को हम मीडियम टू लो रखेंगे और इसे दो मिनट तक मिला लेंगे। इसे मिलाने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच चिली फ्लेक्स और आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर। यहाँ पर अगर आपको तीखा पसंद है तब आप चिली फ्लेक्स डालें, वरना इसे पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसे फुल फ्लेम पर चलाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। तो अब हम गैस फ्लेम कम करते हैं और यहाँ पर हम डाल देंगे 300 ग्राम बारीक कटे हुए पनीर। आप देख रहे हैं कि हमने काफ़ी छोटे पीस में पनीर को काटे हुए हैं। इसे Paneer roll में स्टफ़ करने में भी आसानी रहता है और बच्चे भी काफ़ी आसानी से इसे खा लेते हैं। तो अब इसे दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें डाल देते हैं भुना हुआ सफ़ेद तिल एक बड़ा चम्मच और इसे गार्निश कर देते हैं धनिया की पत्ती से। तो अब इन सबको आपस में अच्छे से मिला लेंगे और इसे एक मिनट चलाने के बाद गैस फ्लेम बंद कर देंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये पनीर रोल की स्टफिंग काफ़ी पसंद आई होगी। तो आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। वैसे ये काफ़ी टेस्टी बना है, ये तो आपको देखने से ही पता चल गया होगा। तो चलिए जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम जो आटा गूँथ के रखे हुए थे उसका हम रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। रोल बनाने के लिए सबसे पहले आटे की हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेते हैं और इन लोइयों को अच्छे से फ्लैटन पर चिकना कर लेंगे। उसके बाद इसे एक पूड़ी से थोड़े से बड़े साइज का हम बेल लेते हैं। इसे बेलने के लिए थोड़ा सा सूखा आटा का भी यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी पतली पूड़ियाँ हम बेल कर तैयार कर लिए हैं, चूँकि हम इस समय इसे बना रहे हैं बच्चों के लंच बॉक्स के लिए। तो आप देख सकते हैं कि इस छोटी-छोटी पूड़ियों को हम चार पाँच टे बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब इसे हम सेक लेते हैं। इसे सेकने के लिए हम तवा गरम कर लिए हैं। तो सबसे पहले हम उस पर इस रोटी को सूखे ही डालेंगे। यहाँ पर हम घी या तेल का यूज नहीं करेंगे। तो ये थोड़ा सा तवा हमारा बड़ा है और हम यहाँ पर इसे छोटी-छोटे साइज में बेले हुए हैं। तो इस तवे पर हम एक साथ तीन पराठे डाल देते हैं और आप देख रहे हैं कि एक तरफ जब ये सीख जाए तब इसे हम पलट लेंगे। इन पराठे को हमें रोटी की तरह पूरा नहीं सेकना है, बल्कि इसे हल्का हल्का सा दोनों तरफ से हम सेक लेंगे। ये पतले होने के कारण बहुत जल्दी सिक जाते हैं। इन्हें सेकने में लगभग दो से तीन मिनट हमें लगे हैं। तो ये देखिए ये सीख चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो चलिए अब हम इसका रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। रोल बनाने के लिए तवे पर हम एक चम्मच घी डालते हैं। घी डालने के बाद हम इस पराठे के निचले हिस्से को घी की तरफ डालते हैं। उसके बाद ऊपरी हिस्से पर भी घी लगाकर इसे पलट लेंगे। अब इस पर रख देंगे दो चम्मच पनीर की स्टफिंग। पनीर की स्टफिंग रखने के बाद इस पर हम डाल देते हैं हरा धनिया, प्याज के छल्ले और थोड़े से भुने हुए सफ़ेद तिल। इससे इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो अब इस पराठे को इस तरह से हम मोड़ लेते हैं। इसे मोड़ने के बाद हल्का सा घी लगाकर हम दोनों तरफ से इसे सेक लेंगे।
तो अब सेम प्रोसेस से एक और paneer roll आपको बनाकर हम दिखा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं कि इस paneer roll में हमने कहीं भी तेल का यूज नहीं किया है सिवाय पनीर के स्टफिंग में। तो है ना ये काफ़ी हेल्दी Paneer roll. तो फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर दीजिएगा। और हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की मैसेज आपके मोबाइल पर पहले मिल जाएंगी। तो अब हमारे paneer roll बनकर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसे एल्युमिनियम फॉइल में रैप कर देते हैं, क्योंकि इसे हमें बच्चों के टिफ़िन में लगाना है। तो आप देख रहे हैं कि काफ़ी आसानी से ये रैप भी हो जा रहा है और ये दिखने में और खाने में काफ़ी लजीज बनकर तैयार हुआ है। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.